पूरुलिया पस्टिमंगल का एक ऐसा टूरी स्पॉट है जो दिन बादिन हम सभी के मन में एक गलक्सी जगा बनाते जा रहा है हलांकि पस्टिमंगल में ऐसे बहुत सी खुश्रत जगाए है जहां पे हम सभी अपना वीकेंड पीता सकते हैं लेकिन पूरुलिया की बात ही कुछ आ रहा हुए क्योंकि हम जब भी पूरुलिया की सफ़र में आते हैं तब कुछ ना कुछ अलक्सी अनुभुती हम यहसे ले कर जाते हैं इस बार भी हमारे साथ ऐसा ही कूछ हुआ पूरले के सफ़र में हमने एक ऐसी जगा को एक्स्टोर किया जिस जगा के बाड़े में आप सभी साइद ही सुना होगा और आये है कितने ये तो कोई भी गिन के बता सकते हैं मैं ऐसा इसलिए कहरा हूँ क्योंकि इस जगा को भूंडे में हमें बहुत समय लग गया जगा बहुत ही सुन्दर है और इस वीडियो में हमने बहुत ही अच्छी तरीके से दिखाया भी है तो दोस्तों इस जगा को देखने के लिए इस वीडियो को अंतर तक देखिए और आप इस जगा पे कैसे आ सकते हो तो ज्यादा बाते नहीं करते हुए शुरू करते हैं अज का वीडियो अगर आप हमारे पुडिया के पेले बाले बलॉग्स देखे हो तो आपको पता जली गया है कि हम ढूबारा पुडिया आने वाले हैं कि कि हम आपगे जो लास्ट बलॉग थे उसका हम कहते हैं कि हम कुडिया दो बारा वापस आएंगे अच्छे हम लोग पूर्लिया फिट से लोटेंगे उस इलाके पर जाना है ना बारंती परंती तो अब अभी हम सेंट्रल पूर्लिया में है असल में सेंट्रल पूर्लिया है वो बहुत बड़ा इलाका है तो पिसली बार जो हम लोगे किया था वो अजोद्धा पहां के एक पार्ट किया था अजोद्ध जरूर किजिएगा चनल को और गांटी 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 तो लास्ट व्लॉगिंगे जो लास्ट पार्ट हम लोगा था पार्ट पूर का उसके अंट में हम लोगे बुला था कि मुर्गुमा जाएगे अब मुर्गुमा के इलाके से जो जाल्दा की तरफ से निकलता है जर्गन के बॉर्टर के दरव से और कुछ एक्स्टेंडेट पार्ट अजोद्दा हील का उसमें चार पाच किलाते आ जाते हैं तो आज वो पार्ट हम लोग कवर्ट करने वादे हैं आज 13 सेप्टमबर है कल राट को हम लोगों ने ग्यारा पाच का चट्रधर को पैसेंजर पगड़ा है वो पगड़के आज पूलिया आए शारे च्छे वज़ें लोग कोल्या पाँजे उरका एक लोगी मी आएगा तो महांत पे आएगा चलू दिखेंगे लोग सेंट्रल आपको बताएंगे देवासिस काफी अच्छा स्कड़ी करते हैं तो मैं हम लोग आपको यह भी बताएंगे कि आपको कुछ जगह पर्टिकुलर जगह में अगर रुखना है क्योंकि वह पर्टिकुलर जगह काफी फेमास है रुखने के लिए रिजार विज़ट बने हुए तो कहां से आप आ सकते हो कहां त्यार सकते हो उसका भी हम लोग एक कंप्लीट पैकेज देने के आपको कोशिश करेगे तो सेंडल कूई है कि कौन कौन से जाकर एक्स्प्लोर करने वाले है कि जगने के लिए अमारे साथ बने रहे हैं और जड़ी एक्स्पेस देखते रहें है झाल झाल जो खोईडा बरा है तो फाल से घरा एक ऐसी डेम है जहापे आप पिकनिक और फिल्म सुटिंग बहुत अच्छी तरह किसे कर सकते हो और यह जगा अगर आप बलरामपूर से आना चाते हो तो आपको 29 किलोमेटर दुरी तैय करना पड़ेगा और अगर बलरामपूर में ठाइना चाते हो तो आप ठैड़ भी सकते हो वहापे एकोंडेशन मिल जाएगा आपको एक और बात यहां आने की सबसे अच्छी मौसम है बारिस के मौसम ठंडी के मौसम या बसंतरी तू यानि की मार्च के महने में आप यहां पर आ सकते हो यह बहुत अच्छी समय है यहां पर आने के लिए जल्ते भार देख रहे हैं लेकिन क्या बात है वहाद छल्दी छोड़ भी रहे हूं जिनोंने देखा नहीं है वह पहले अज़वत्ता पाहर देख रहा है कि अगर आप डाइरेक्ट ये वीडियो देंगे तो कुछ समझ में नहीं आगा आप लोग सोचोंगे जो नए सब्सक्राइबर जो है या फिर जो नए दोस्त देख रहे हो हमें तो आप सोचोंगे कि क्या वीडियो डाला है बाकी डिटल्स तो नहीं दिया है तो इससे पहले जो पूरिया के वीडियो आमने डाले है वो जड़ू देख लीजिए आप मेरे साथ जो ये जगा देख रहे हो इसे अजुद्या पहार का एक्स्टेंडेट पोर्शन कहा जाता है जिसे हम कहते हैं माथा बुडू माथा हिल्स यहां पे एक आनंद दायक यहां पे परिवेश हैं इन्वायर्मेंट है माथा बुडू यह जगा रोक प्लाइमिंग और जंगल ट्रेकिंग के लिए प्रसीद माना जाता है अगर आप रोक क्लाइमिंग के सौकिन हो यह जंगल ट्रेकिंग के सौकिन हो तो आप यह जगा आपके लिए परफेक्ट माना जाए और बौड़ा भूम स्टेशन बौड़ा भूम स्टेशन से यह जगा नजदीक है हम लोग ने काफी एक लंडी यात्रा की पूर्लिया से 55 किलोमीटर बागमुंडी से 15 किलोमीटर बलरामपूर से 16 किलोमीटर की यात्रा की हमारा जो अनुबाब है वो तो काफी रोमांचीत है लेकिन आप वीडियो देखके वो रोमांच अनुबाब नहीं कर पाओगे इतना खुद आपे आके आप यह अनुबाब करोगे मेरे सामने जो आप यह बिल्डिंग देख रहे हो यह माथा हिल्स का रिजोर्ट है काफी जानावाना रिजोर्ट है माथा हिल्स रिजोर्ट कहते हैं इसे अगर आप डारेक्ट बड़ा भूम से माथा हिल्स चले आओ लेकिन माथा हिल्स रिजोर्ट में अगर रहने का विचार है तो आप इसमें अवर्से बुक कर सकते हो रूम वीडियो की सुड़ू में मैं आप सभी से कहा था पूर्लय की इस सफ़र में हम आप सभी को एक ऐसी जगा दिखाने वाले हैं जहां पे बहुत ही कम मत्रा में परियाट्यक आते हैं यह जो रस्ता आप देख रहे हो यह सीधा हमें उस जगा पे ले जा रहा है जिस जगा को देखने के लिए आप सभी ने इंतेजार किया तो फिर चलिए देखते हैं तो मेरे पीछे जो डैम देख रहा हूँ आप यह देखो इसे कुकी डैम कहा जाता है हम लोग जानते नहीं आप कुकी डैम के बाड़े में कितना जानते हो फिलाल मेरे पास जो जानकरिये हो आप लोग को दे रहा हूँ यह कुकी डैम रूपाजिनादी के ऊपर बनाया है बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इसे बूखलीया शपर किया है लेकिन कुकी डैम के बाड़े में ज्यादा जानकरी नहीं है पर फास फिल्टी इस जी ज्यादा जानकरी नहीं है इस प्लेस को हमने खो जाया, बहुत मुस्किल से खो जाया, हमने ड्राइवर्स आपको भी पता नहीं था, गुगल गुगल मैप भी अपना खाथ उटा देगा, तो यह काफी अच्छा ना जा रहा है, यह जो एक्स्टेंडे पाठ है, जो कुछ पोलिया के छेत्र में आता है, जाल्दा के छेत्र में आता है, अभी हम लोग जाल्दा के छेत्र में बैतने हैं, कोई बड़ी बात में यहां पर आने में, अगर आप भाएरा बेरा से घारी मतब जो गारी करेंगे, खाएरा बेरा से आप डाइवर को बोल दीजे कि मुझे जाल्दा रोड होते हुए निकल निकल लाए, जाल्दा रोड आते हुए, कोई किससे पूछ लीजे, कि करते ही, आगे जाएंगे तो डाइने तरफ एक ब्लेन घुज जाता है, उस लेन से 3 किलो मिटर अंदर आपको आना हो, और अगर आप जाल्दा से आना चाते हो, जाल्दा से 11 किलो मिटर त्योरी पे है, और जाल्दा से भी आपक्सेस कर समते हो लेकिन आईए जड़ू, क्य हमें तो बहुत अच्छा लगा आप वीडियो देखो आपको कैसा लगा है आपको कॉमेंट में बताइए तो मिलते हैं अगले सबसे पहले वाला वीडियो देखे हो तो आपको अलग से बताने की ज़रूरत नहीं है कि हमने एक वादा किया थे कि एक जगा को हम बाद में आपके सामने लाएंगे जी यहां दोस्तों मैं बात कर रहा हूं हमारे टॉप 12 वीकेंड टूरिस डेस्टिनेशन अफ सेंट्रल मुर्गुमा को रखा था और आप सभी से वादा भी किये थे हम इस जगा की जानपरी बाद में एक अलग वीडियो बना के देंगे तो यह रही आपके सामने मुर्गुमा डाम आप इस वीडियो के माध्यम से मुर्गुमा डाम को देख रहे हो और हम भी अपने किये हुए मुर्गुमा डाम को निवार आए है तो आप मुर्गुमा डाम की सोंगर यह देखिए हमारे साथ और जार्णी एकस्पेस देखते हैं जार्णी एकसी जगा है जहापे आप चाहँ तो ड्रेकिंग कर सकतो फिल्म सुटिंग कर सकतो यह पिर अमारे तरफ लॉक्सुटिंग भी कर सकते हो यह का माहल जो है बहुत सान्थ है सुटिंग के लिए परफेक्ट है यह जो जगाए आप देखे हो इस सभी जगाए घूमने के लिए हमें कुल मिला के 23 रुपे देने पड़े अगर आप मुर्गुमा आना चाते हो तो आपका नजदी की स्टेशन पड़ेगा जाल्डा जो यहां से पंद्रा किलो मेटर दूरी पे है अगर पूरूलिया से आते हो तो पचपन किलो मेटर और अगर रांची से एरपोर्ट से होके आते हो तो आपको 70 किलो मेटर दूरी तैय करना पड़ेगा और यहां आने का सबसे सही मौसम है बाडिस के मौसम, ठंडी के मौसम और खास करके बसंत्रीतु, क्योंकि बसंत्रीतु यानि कि मर्च के महिने में अगर आप आओगे तो यहां पे लाल पॉलास फूल इस जो संदरिये है वो आपको देपने को बिले मौदुमा में अगर आप रहना चाते हो तो यहां पे बॉन्पोनास रिसोर्ट है आप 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 सकते हैं इस बार सेंट्रल पूरूलिया हम जिस गाड़ी में घुमें चलिए उसके बाड़े में जान लेते हैं तो दोस्तों पूरूलिया के इस सफ़र में हमारे साथ है कुल्चक भुस्ता में किसले के हमारे साथी थे मिस्टा असुक सिंग तो यह हमारे इस बाड़ के साथ ही तो इंका जो नाम और नंबर है और आप आप वहां से पलेट कर सकते हैं जल्द लाटे गया नाप पूर्ड़ के लिए हमें आगया दीजिए और दिखते रही है जानने अच्छास तो माथा पूरू से तो निकले और कुछ नापेरे नियरेस्ट लोकेशन और अंकोरे दीचीज फिल्द बहुते तक नापेट तो वहां और कोरे जीज रोषाने अब अबत दूस्टो अग्या वहां अध्या पूब्स वहां अध्या है फॉल गया था लेकिन यादा पॉक्ट में है जो पानी का आप पानी का क्या होलें अग्पार्ट